नेक्स्ट क्वेश्चन 2004 का सवाल है। Question says the coefficient of static friction mu between the block A of mass 2 kg and table uh, uh, is shown in the figure is 0.2. What would be the maximum mass uh, value of block B so that the two blocks do not move? Uh, string and pulley इसको हम smooth और massless मान सकते हैं। तो सिंपल सवाल है। uh, सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपका सिस्टम है, ये ऐसा पुली, यहाँ पे एक आपका block B और यहाँ पे आपका टू के जी का ब्लॉक। सो इसको एम वन कह देते हैं और इसको हम एम टू कह देते हैं, और आपका M one is equal to two K G है, ऑलराइट। और इसका एम टू की जो वैल्यू है वो हमें बतानी है, मैक्सिमम कितनी अलाउड है। और अपने को यहाँ पे दिया हुआ है इन दोनों सरफेस के बीच में, ब्लॉक और इस सरफेस के बीच में फ्रिक्शन इसकी कोएफिशिएंट 0.2 है। हमें अभी बताना है कि कितना मैक्सिमम मास हम यहाँ पे सेफली रख सकते हैं जिससे कि ये मूव ना करे। सिंपल सवाल है। अगेन यहाँ पे हम चाहें तो फिनमैन प्रिंसिपल अप्लाई कर सकते हैं कि अगर इसको हम दोनों को ऐसे खोल लें ब्लॉक को, तो इसको हम ये कह सकते हैं कि ये जो आपका ब्लॉक है एम वन और ये आपका दूसरा ब्लॉक है एम टू। एक तरीका है इसको दोनों इसके लिए एफ बी डी बना के इक्वेशन लिखना, उसके लिए एफ बी डी बना के इक्वेशन लिखना है। उसमें एक एडिशनल वेरिएबल आया था जिसको हम टेंशन कहेंगे और वो काम थोड़ा लंबा कर देता है। अगर इसको हम सिंपली सॉल्व करना चाहें तो फिनमैन प्रिंसिपल आप अप्लाई कर सकते हैं। सो उसके लिए हम ये कहेंगे कि इसके ऊपर जो ड्राइविंग फोर्स है वो है एम टू जी सिस्टम के ऊपर, और ये पूरा सिस्टम मान लीजिए ए एक्सेलरेशन से जा रहा है और ए की वैल्यू हम जीरो रख देंगे बाद में। राइट, तो ये आपका ए एक्सेलरेशन से जा रहा है, तो यहाँ पे ए की वैल्यू हो गई that will be equal to M two G, ये आपका driving force divided by total mass M one plus M two. ये आपका यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे एक और रिटार्डिंग फोर्स भी है, यहाँ पे आपका फ्रिक्शन फोर्स भी है, माइनस म्यू एम, ये वाला एम वन है ना, म्यू एम वन जी, ये आपका रिटार्डिंग फोर्स है। और अगर इसकी वैल्यू हमने ए की वैल्यू ज़ीरो कहनी है तो इसका मतलब है कि न्यूमिनेटर आपका ज़ीरो हो जाएगा, which means M two G would be equal to mu, इसको हम उधर ले आते हैं mu M one G, G G cancel हो जाएगा, सो आपकी एम टू की वैल्यू हो गई mu M one. So this is one result जो आप ध्यान रखना चाहें इस तरह के सवालों के लिए, आप इसको डायरेक्ट रिजल्ट को भी ध्यान रख सकते हैं। अब बस यहाँ डेटा डाल के अपना फाइनल आंसर आ जाएगा। सो यहाँ पे हमारी एम टू की वैल्यू हो गई, M two will be equal to mu, जिसकी वैल्यू पॉइंट टू है, so this will be equal to zero point two multiplied by इसकी वैल्यू टू के जी है, टू, तो आपका जो एम टू आ गया that is equal to zero point four K G. तो यहाँ पे सेफली ज़ीरो पॉइंट फोर के जी यानी कि ऑप्शन नंबर डी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, so option number D would be the right answer.